अगर आप जीजस क्राइस की लाइफ को देखेंगे तो आप ये नोटिस करेंगे कि प्रभी युशुमसी जब लोगों के साथ थे तो परमेश्वर ने एक लंबा समय लोगों को टीच करने में पिताया अगर आप पहाड़ी उपुदेश परमेश्वर का देखेंगे तो बाइबल कहती परमेश्वर ने कहा था ये लोग तीन दिन से मेरे साथ हैं और तीन दिन में परमेश्वर ने एक हीलिंग सर्विस की और तीन दिन परमेश्वर उनको वचन सिखाता गए जिस कलीश्या में वचन की सिखावट थोड़ी है और healing ज़्यादा है वो कलीश्या complete कभी नहीं हो सकती और उसके लोग मजबूत कभी नहीं हो सकती और उस कलीश्या के विश्वासी कभी mature नहीं हो सकते जो वचन को कम एहमियत देते हैं वो भी कलीसिया कंप्लेट नहीं है जो हीलिंग बिल्कुल नहीं करती है तो कि परमेश्वर ने कहा है जाओ परचार करो और उसके बाद लोगों को चंगा भी करो इसलिए जब आप वचन को सुनते हैं तो mostly परमेश्वर आपको उत्तर जो है आपके प्रॉब्लम्स के उत्तर आपके फाइनेंशल प्रॉब्लम के उत्तर आपके शरीरिक प्रॉब्लम के जो उत्तर हैं वो आपको हमेश्वर वचन के बीच में से होकर देता है